ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों अभी हम रिव्यू करने वाले हैं Disney+ Hotstar की नई वेब सीरीज The Trial का, जिसे इसी हफ्ते 14 जुलाई शुक्रवार को Hotstar पर रिलीज किया गया। अजय देवगन ने इसे को प्रोड्यूस किया है। 40 से 45 मिनट की इसमें 8 एपिसोड्स है। 2009 की British television series The Good Wife का ये ऑफिशियल हिंदी रीमेक है। <laughs> वैसे मुझे लगता है कि अब मुझे ये बोलना छोड़ देना चाहिए किसी मतलब बॉलीवुड से जो अपने आप को कथित हिंदी फिल्म इंडस्ट्री कहते हैं, जिनके कंटेंट में हिंदी कहाँ होती है पता नहीं, तो ऐसे बॉलीवुड के फिल्म मेकर से आने वाला जो भी कंटेंट हो, चाहे वो ओटीटी पर रिलीज़ होने वाला हो या थिएटर में रिलीज़ होने वाला हो, उसके बारे में हमें ये बोलना ही छोड़ देना चाहिए कि भाई ये रीमेक है, क्योंकि वो होता ही है। लगभग 90 से 95% इनका जो कंटेंट होता है वो रीमेक ही होता है। तो बार बार बोलकर भी वैसे कोई फ़ायदा है नहीं। पता नहीं इनके पास में कंटेंट की ऐसी क्या कमी पड़ गई है। 140 करोड़ की जनसंख्या वाले देश में कहानियां कम पड़ गई है। हमारा इतना समृद्ध इतिहास और हजारों हजारों शास्त्र है, ग्रंथ है, जिनमें लाखों लाखों कहानियां हैं, ज्ञान का अथाह सागर हम कह सकते हैं हमारी संस्कृति को। वहां कहानियां खत्म हो गई है। हर बार हम देखते हैं कि किसी हॉलीवुड या ब्रिटिश आ, किसी कंटेंट का ये रीमेक बनाते रहते हैं। Disney+ Hotstar की पिछली जो वेब सीरीज, कुछ वेब सीरीज आई हुई उठाकर देख लीजिए। इनका दूसरे भी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स, इसके जो डायरेक्टर है Suparn Verma, उनकी अभी पिछली जो वेब सीरीज थी वो राना नायडू थी, उसके को डायरेक्टर है वो। इतनी महावाहियात, इतनी घटिया, इतनी थर्ड क्लास, घोर हिंदू विरोधी मानसिकता से भरी हुई वो जो वेब सीरीज है उसको इसके डायरेक्टर ने को डायरेक्ट किया हुआ है Suparn Verma ने, वो भी रीमेक है। हर बार इनका यही चलता रहता है। कुछ मतलब कुछ क्रिएटिव बैंक्रप्सी या कुछ दिमाग उनको यूज करना ही नहीं है, बचा ही नहीं है इस कथित हिंदी फिल्म इंडस्ट्री जो अपने आप को कहते हैं बॉलीवुड के फिल्म मेकर्स, कुछ बचा ही नहीं है क्या मतलब। और ये जो The Trial है इसमें मुख्य भूमिका में है Kajol, जीशु सेन गुप्ता, कुबरा सेठ, शिवा चड्ढा, आलय खान जो एक पाकिस्तानी ब्रिटिश एक्टर है, जिनका Kajol के साथ में जो एक lip to lip kissing scene है वो काफ़ी, उसको लेकर काफ़ी चर्चा हुई है पिछले 3-4 दिनों से। मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी सारे आर्टिकल्स मेरे सामने सोशल मीडिया पर आए हैं इसको लेकर। तो ये सब इसमें मुख्य भूमिका में है। कहानी की बात करें तो जीशु सेन गुप्ता का जो कैरेक्टर है राजीव सेन गुप्ता, वो एक जज है। उसका एक वैश्या के साथ में सेक्स टेप वायरल हो जाता है, जिसके बाद में उसे अभी सस्पेंड कर दिया गया है, उसकी संपत्ति को जब्त कर लिया है और वो अभी जेल में है राजीव सेन गुप्ता। इसके बाद में पति के जेल जाने के बाद में नयोनिका सेन गुप्ता जो कैरेक्टर Kajol ने प्ले किया है, वो उसे अभी घर से बाहर निकलना पड़ता है। पिछले कई वर्षों से वो अपना घर ही संभाल रही थी, पर अभी पति के जेल जाने के कारण उसे घर से बाहर निकलना पड़ता है, जॉब करनी पड़ती है। संपत्ति जब्त होने के कारण उनका जिस घर में वो रहते थे वो उन्हें बेचना पड़ता है और अभी वो एक फ्लैट में आकर रह रहे हैं।
आ, उनकी दो लड़कियां हैं, लड़कियों के साथ में। अब नयोनिका सेनगुप्ता को उसका ही एक पुराना मित्र है विशाल चौबे, उसकी लॉ फर्म में जॉब मिल जाती है एक इंटर्न के रूप में छः महीनों के लिए। उसके सामने एक धीरज नाम का लड़का है, उसे भी इंटर्न के रूप में जॉब मिली है और छः महीनों के बाद में उन दोनों में से किसी एक को वो चुनने वाले होते हैं। विशाल चौबे की जो उसके साथ में उस लॉ फर्म की जो दूसरी बॉस है, शिबा चड्डा ने ये कैरेक्टर प्ले किया है, मालिनी खन्ना, तो वो धीरज को पसंद करती है और विशाल चौबे स्वाभाविक सी बात है वो उसका पुराना मित्र है और पहले वो नयोनिका को पसंद भी करता था, प्रेम करता था, तो वो नयोनिका को रखना चाहता है। तो ये उसकी प्रोफेशनल लाइफ में हो रहा है। और इसके बाद में हर एक एपिसोड में हम देखते हैं कि अलग अलग केसेस जो इस लॉ फर्म के पास में आ रहे हैं उनको नयोनिका कैसे सॉल्व करती है वो हमने आगे दिखाया। जो एक ऐसे इस इस सेम कंसेप्ट पर हमने कई सारा अलग अलग कंटेंट देखा हुआ है। इवन जो Korean drama extraordinary attorney Woo जो है उसमें भी इसी प्रकार से वो हर एक एपिसोड में अलग अलग केसेस को कैसे सॉल्व करती है। तो यहाँ भी आ, हम एक एक हर एक एपिसोड में अलग अलग केस हम देखते हैं। हालांकि उनमें से किसी में भी हमारा कोई इंटरेस्ट बनता नहीं, इतना घटिया तरीके से उन सारे केसेस को उन्होंने प्रस्तुत किया है। नहीं तो देखिए कोर्ट रूम ड्रामा कितना इंटरेस्टिंग होता है अगर उसको सही तरीके से प्रस्तुत किया जाए, पर यहाँ पर हमें किसी भी केस में या कोर्ट रूम ड्रामा में या जो कुछ भी उनकी डिबेट हो रही है उसमें कहीं पर भी हमारा कोई इंटरेस्ट ही नहीं बनता। तो ये हो गई नयोनिका की प्रोफेशनल लाइफ। अब उसकी पर्सनल लाइफ की बात करें तो वो अलग घर में आकर रह रही है अपनी दो लड़कियों के साथ में। साथ में ही राजीव सेन गुप्ता की राज, हाँ राजीव सेन गुप्ता की जो माँ है, यानी उन बच्चियों की, दो लड़कियों की दादी, नयोनिका की सास, वो भी उनके साथ में वहाँ आकर रह रही है। और जो लड़कियाँ हैं दो राजीव सेन गुप्ता की, उनको वो बाहर काफ़ी परेशान किया जा रहा है, तुम्हारे पिता का सेक्स टेप, उस पर क्या आरोप लगे हैं, तो सब उसको स्कूल में भी लड़के दूसरे जो स्टूडेंट्स वगैरह है वो चिढ़ाते हैं। ये उनके लाइफ में हो रहा है। और जो दादी है उसको रिग्रेसिव थॉट्स वाला दिखाया है, क्योंकि वो अपनी लड़कियों को अच्छे संस्कार देना चाहती है, तो उसको दरिंदी दादी के रूप में प्रेजेंट किया है। एक दिन जो उन दोनों लड़कियों में से जो बड़ी लड़की है वो भी नाबालिग ही जितना जिस प्रकार से दिख रहा था नाबालिग ही लग रही थी, तेरह चौदह वर्ष उसकी आयु होगी या उससे भी कम, बारह तेरह वर्ष। तो वो एक दिन एक अपने लड़के को, बॉयफ्रेंड को घर में लेकर के आती है बेडरूम में, और वो दोनों काफ़ी एक दूसरे के करीब आने लगते हैं और दादी आकर देख लेती है उन दोनों को और डांटती है दादी वहाँ पर। और इसके बाद में फिर एक सीन में हम देखते हैं कि Kajol किस बात कर रही होती है बाहर घर से और कहती है कि भाई मुझे तो इतने सारे प्रॉब्लम्स है, रिग्रेसिव दादी के साथ भी मुझे लड़ लड़ना है, या ऐसा ही कोई शब्द वो उपयोग करती है। तो दादी को रिग्रेसिव कहती है कुल मिलाकर वो। <laughs> आ, और एक और सीन में हम देखते हैं कि ये जो दो लड़कियां हैं वो टीवी पर एक रियलिटी शो देख रही होती है। वो आते देखिए कई सारे ऐसे रियलिटी शो, शायद एमटीवी वगैरह पर कुछ स्प्लिट्स विला वगैरह ऐसे कुछ रियलिटी शो, उस टाइप का कोई एक रियलिटी शो दिख रहा होता है, देख रही होती है वो बच्चियाँ। तो माँ आकर जोर से चिल्लाती है, नयोनिका Kajol का कैरेक्टर, समझ में नहीं आता क्या क्या देख रहे हो तुम वगैरह वगैरह इस प्रकार से।
तो भाई दादी का भी अपने विचार थे ना, वो अपने अनुसार बच्चियों को संस्कार, उनकी अपनी थॉट प्रोसेस है, विचार है, देखने का तरीका है, उन्होंने तुमसे ज़्यादा जीवन देखा हुआ है, क्या सही क्या गलत वो समझने की क्षमता तुमसे ज़्यादा है, तो उसको तुम रिग्रेसिव क्यों कह रही हो फिर? और इतनी ही बड़ी लिबरल हो गई हो तो फिर बच्चियाँ कोई रियलिटी शो देख रही है तो वो भी देखने दो फिर उनको। चलो जो भी है, तो दादी को एक दरिंदी दादी के रूप में, रिग्रेसिव दरिंदी दादी के रूप में प्रेजेंट किया है। और पति के ऊपर इतने आरोप लगने के बाद भी जेल में जाने से पहले राजीव सेन गुप्ता पत्नी को कहता है कि बस एक मिस्टेक मुझसे हुई है। इसके बाद में नयोनिका उसको एक थप्पड़ मारती है जोर से और पति जेल में चला जाता है। पति की इतनी गलती होने के बाद भी वो अपने पति को बाहर निकालने का वो प्रयास कर रही है, हालांकि उसकी इच्छा नहीं है, दुखी है वो, पर घर को बनाकर रखने के लिए, फैमिली को बांध कर रखने के लिए वो प्रयास मतलब कर रही है, जो घर चला रही है, बच्चियों को संभाल रही है, पति को भी बाहर निकालने के लिए जो भी हो सकता है, मरे मरे मन से ही सही पर वो कर रही है। और इस प्रोसेस में वो कई सारी गलत बातों का भी साथ देती है, जैसे कि अपने पति को बाहर निकालने के लिए भी कुछ जो बातें नैतिक रूप से सही नहीं है, ऐसी कुछ अनैतिक बातें भी वो करती है। जो केसेस भी वो सॉल्व कर रही है उसमें भी जो नैतिकता की परिभाषा जो हम कहते हैं उसके साथ उसे कई बार कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो नैतिक रूप से वो कैरेक्टर भी हमें सही नहीं लगता नयोनिका का। आगे जाकर वो उसका जो पुराना मित्र है विशाल, जिसकी लॉ फर्म में वो काम कर रही है, उसके साथ भी वो करीब आते हुए हमें दिखती है, दोनों लिप टू लिप किस वगैरह भी करते हुए दिखाया है। हालांकि नयोनिका वहीं पर रुक जाती है और दूर हो जाती है। पर अपने बच्चों को एक अच्छा जीवन दे सके या अच्छे बड़े स्कूल में वो रख सके, इस कारण से वो इस परिवार में बनी हुई है। क्या मतलब है इस बात का? और ऊपर से ऐसा पति जिसके बारे में आगे जाकर पता भी चलता है कि केवल एक बार नहीं तो कई बार उसने गलतियां की हुई है, और कई बार पत्नी को वो जो कुछ एक नेकलेस वगैरह भी वो गिफ्ट करता है, उसके पीछे भी उसकी कोई मंशा नहीं थी और वो उसका फ़ायदा उठा रहा है केवल पत्नी का। ये सारी बातें हमें उस पति के बारे में पता चलती है। तो ऐसे गलत बातों का कम साथ जो वो अभी दे रही है नयोनिका, ऐसा और ऐसे तरीके से कमाए हुए जो पैसे भी है, क्या वो उन बच्चों को अच्छे संस्कार देंगे? क्या उनका भविष्य वो उज्जवल करेंगे? नहीं करेंगे। उससे अच्छा तो किसी छोटे से घर में जाकर रह लेती, उन लड़कियों को इतने बड़े स्कूल के छोड़कर किसी छोटे स्कूल में डाल दी थी तो वहां पर अच्छे संस्कार मिलते, उनका जीवन ज़्यादा उज्जवल होता। ऐसे बड़े बड़े स्कूलों में, एलिट स्कूलों में डालने से बच्चों का भविष्य उज्जवल नहीं होता है। तो जो कुछ भी ये सीरीज कहने का, दिखाने का प्रयास करती है, किसी भी कैरेक्टर के साथ में हम जुड़ ही नहीं पाते, कनेक्ट ही नहीं हो पाते। ठीक है, आपको बड़े इमोशनल और ग्रे शेड्स वगैरह दिखाने होंगे, ऐसा नहीं होता है भाई। कैरेक्टर्स के साथ कहीं ना कहीं पर हम कनेक्ट हो, किसी के बारे में केयर करें या किसी को लेकर तो कुछ देखने की उनकी, किसी को लेकर तो इच्छा हो ना कि यार इसके लाइफ में आगे क्या होगा, इच्छा ही नहीं होती ना उसकी प्रोफेशनल लाइफ में, ना पर्सनल लाइफ में, ना जो कोर्ट रूम ड्रामा चल रहे हैं, जो केसेस चल रहे हैं, कहीं पर कोई मन ही नहीं बन रहा देखने का।
तो हर प्रकार से डिसअपॉइंटिंग, निराशाजनक। हाँ, टेक्निकली ठीक ठाक बनी हुई है, प्रोडक्शन वैल्यू काफ़ी अच्छी लगती है, सिनेमेटोग्राफी वगैरह, <clears throat> परफॉर्मेंसेस भी ठीक ठाक थे, पर जो Kajol का परफॉर्मेंस था वो तो भाई इरिटेट कर रहा था। उसको जब भी फ्रस्ट्रेटेड या गुस्से में दिखाना होता तो इस प्रकार से वो जो चिल्लाते हुए <laughs> लिटरली वो हंसी आ रही थी वो देखकर। वो परेशान तो नहीं लग रही थी, पर वो जैसे क्या कहूँ अब उसके बारे में, विचित्र रूप से सही ऐसे करते हुए दिखाया है, बड़ा ही वाहियात लग रहा था। कुल मिलाकर मोरली या जो कुछ जो भी है, कैरेक्टर्स, कहानी, जो कहने का प्रयास कर, हर प्रकार से बस मुझे ये डिसअपॉइंटिंग, निराशाजनक ही लगी। मैं The Trial को दूंगा two out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो जो सेक्स टेप वाला जो सीन है वहाँ पर कुछ थोड़ा सेमी न्यूड हम कह सकते हैं उसे। बाकी तो स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज वगैरह बच्चों की दृष्टि से तो कुल मिलाकर सही नहीं है। बाकी आपने अगर इसे गलती से देख लिया है तो आपका अनुभव कैसा रहा मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।